आज मैं आपके साथ व्रत में खाए जाने वाले थेपले की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये झटपट से बन के तैयार भी हो जाते हैं और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो चलिए इसे जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने एक कप भीगा हुआ साबूदाना लिया है। इसे मैंने सोख करके रखा था। साबूदाना बिल्कुल ऐसे ही भीगा हुआ होना चाहिए। उंगली से दबा के देखेंगे तो ये बिल्कुल अच्छे से मैश हो जाएगा। इसमें ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू कद्दूकस करके। एक चम्मच ऐड करेंगे इसमें सिंघाड़े का आटा। ये इसको बहुत ही अच्छी बाइंडिंग देगा। अब ऐड करेंगे भुने हुए जीरे का पाउडर, सेंधा नमक, ग्रीन चिली और हरा धनिया। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका डो तैयार करेंगे। अगर आपको लगे कि आपका डो थोड़ा पतला हो गया है तो आप इसमें एक चम्मच और सिंगाड़े का आटा ऐड कर सकते हैं। अब इसके ऊपर लगाएंगे थोड़ा सा ऑयल और इसे रेस्ट करने के लिए रख देंगे। अब हाथ पे थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिए और इसके चार हिस्से कर लिए हैं मैंने। अगर आप ऑयल नहीं खाते हैं तो आप घी का इस्तेमाल करें। आप चाहें तो इसके दो बड़े बड़े गोले भी तैयार कर सकते हैं और दो बड़े साइज़ के थेपले भी तैयार कर सकते हैं। अब इसे बनाने के लिए मैंने ये पॉलीथीन शीट ली है, इसे अच्छे से साफ़ कर लिया है और इस पे लगाएंगे थोड़ा सा ऑयल या घी और उसे स्प्रेड कर देंगे। अब इस तरीके से गोले ले लीजिए और इसको हल्के हाथ से दबा के ऐसे ही प्रेस कर लीजिए। अब एक और शीट लेंगे हम और इसके ऊपर रख के इसे प्रेस करेंगे। देखिए बिल्कुल सेम तरीके से इसे इक्वली स्प्रेड कर लेंगे। आप चाहें तो बेलन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ये हाथों से भी बहुत इजीली हो जाता है। देखिए अच्छे से इक्वली स्प्रेड हो गया है। अब पैन को कर लीजिए गरम और उसमें एक चम्मच घी डाल दीजिए, उसको स्प्रेड कर दीजिए और इस तरीके से आप इस पे तवे पे डाल दीजिए। ये बहुत इजीली निकल जाता है। अब दोनों साइड से ब्राउन होने तक इसे सेक लीजिए और ये बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची बन के तैयार होता है। देखिए एक थेपला तैयार हो गया है और मैं आपको दूसरा थेपला भी तैयार करके दिखाती हूँ। सेम प्रोसेस हम दोबारा करेंगे और इक्वली स्प्रेड कर लेंगे। हाथों से भी ये बहुत अच्छे तरीके से स्प्रेड हो जाता है। अब तवे पे लगाएंगे थोड़ा सा घी और फिर इसे डाल देंगे और बीच में उंगली की हेल्प से थोड़ा सा छेद कर देंगे। लीजिए हमारा दूसरा थेपला भी तैयार है। आप इसे दही और चटनी के साथ भी खा सकते हैं। अगर आप फास्ट में इसे नहीं बना रहे हैं तो आप इसमें ढेर सारी वेजीज का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
गाइस रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल को ज़रूर प्रेस करिएगा, जिससे कि आप मेरी आने वाली सारी रेसिपी सबसे पहले देख सकें। आप मुझे facebook और instagram पे फॉलो भी कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है।
Thanks for watching my video. Bye guys.